तो एक तो मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट होती है, ब्रेस्ट इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाते हैं, उसके जो जेनाइटल एरिया है वहां पर हेयर आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये कुछ चेंजेस जो होते हैं वो एक लड़की के अंदर आते हैं आफ्टर प्यूबर्टी। बहुत सारी लड़कियों को पेन होता है, पेट में बहुत ज्यादा दर्द होता है इन पांच दिनों पांच दिनों तक उसकी नॉर्मली मेंस्ट्रुअली ब्लीडिंग होती है, किसी किसी में दो दिन भी होती है, किसी किसी में तीन दिन भी होती है और किसी किसी में पांच दिन तक भी चलती है। तो उस दौरान उसको कई दर्द से सामना करना पड़ता है। किसी का महिलाएं हैं जो कि आज भी कपड़े का यूज करती है, ठीक है, जो कि उनके द्वारा बनाए हुए कपड़ा होता है उसका यूज करती है, उसको वॉश करके रीयूज करती है। तो ऐसा करने से कई महिलाओं में हमें यूटेरस कैंसर देखने को मिले हैं। हेलो एवरीवन, नमस्कार, मैं मनीषा, स्वागत है आपका अपने चैनल MLT Education Point पर और उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक की जो कि हर लड़की को और हर लड़के को पता होना चाहिए। जितना इंपॉर्टेंट एक लड़की के लिए आज का टॉपिक समझना है, उतना ही जरूरी एक लड़के के लिए भी है। देखिए, आज बात करने वाले हैं हम मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी कि मासिक धर्म के बारे में, जिसे हम रजोधर्म, आर्तव चक्र, एमसी ऐसे कई नाम से जानते हैं। देखो, periods जो है वो क्या होते हैं, कब शुरू होते हैं, कब बंद होते हैं, 28 दिनों की ये जो साइकिल है इसके अंदर क्या होता है। हर महीने एक महिला एक पेन से गुजरती है, एक दर्द से गुजरती है, तो आखिर में उसके अंदर ऐसा क्या होता है, क्यों उसे इतना पेन होता है और कितने दिनों तक उसको ब्लीडिंग होती है, इन सभी के बारे में आज के क्लास में समझेंगे। हर एक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर करेंगे, हर एक पॉइंट बहुत अच्छे से समझेंगे। बस वीडियो को स्किप नहीं करना है और एंड तक देखना है और क्लास को साथ ही साथ शेयर कर दें ताकि हर लड़की और हर लड़का मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में समझ पाए और अपने माता और बहनों को भी समझा पाए। क्योंकि हम देखते हैं कि कई महिलाओं को नहीं पता है कि periods क्या होते हैं, हर महीने वो उससे गुजरती है लेकिन उसे पता नहीं है कि periods क्या है। तो हम सभी को ये समझना जरूरी है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि, कि लड़कों को भी समझना जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि हमने थोड़े दिन पहले, थोड़े टाइम पहले एक केस देखा था जिसमें एक लड़की को जब फर्स्ट टाइम पीरियड आया तो उसके भाई को लगा कि उसका किसी के साथ सेक्सुअल कांटेक्ट है, किसी के साथ अफेयर चल रहा है, तो उसको मार दिया। ये कोई बात नहीं होती है, इसीलिए कह रही हूँ कि हर लड़के को ये समझना जरूरी है ताकि ऐसे केसेस ना हो, ठीक है। मेंस्ट्रुअल साइकिल हमारे शरीर की, एक महिला के शरीर की नॉर्मल क्रिया है, जिसे हर मतलब हर रोज हम क्या करते हैं, फीसेस पास आउट करते हैं, पोटी करने जाते हैं हर महीने, हर महीने क्या, हर रोज हमारी बॉडी जो है वो यूरिन पास आउट करती है। वैसे ही ये भी एक शरीर की क्रिया है, बस ऐसे ही इसको हवा बना रखा है कि periods है उससे दूर रहना है, ठीक है, वो बिस्तर पे नहीं आने देना है, पास में नहीं बैठने देना है। तो ये सारी फालतू बातें हैं। एक ये तो शरीर की एक क्रिया है जो कि होना जरूरी है, अगर नहीं हुआ तो क्या होगा वो आगे बताऊंगी, ठीक है। शुरू करते हैं आज की क्लास बिना कोई देरी किए। मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी कि मासिक धर्म के बारे में हमें समझना है कि ये क्या होता है। सबसे पहले बात करते हैं मासिक धर्म की कि आखिर में ये है क्या, इन 28 दिनों के साइकिल में आखिर में क्या होता है।
तो मेंस्ट्रुएशन जो है वो एक प्रोसेस है, एक क्रिया है, एक periodic discharge of blood and cellular debris from the female genital tract is termed menstruation. यानी कि मेंस्ट्रुएशन एक टर्म है, टर्म है जिसको हमने क्या कहा कि एक फीमेल जेनाइटल ट्रैक्ट का एक पूरा फीमेल जेनाइटल ट्रैक्ट का आपने ऑर्गन्स देखे होंगे जिसमें गर्भाशय होता है, ओवरी होती है, सर्विक्स होता है, फेलोपियन ट्यूब्स होते हैं। आगे उसका स्ट्रक्चर मैं आपको बताऊंगी। तो उसमें क्या होता है कि आपका ये जो यूटेरस वाला भाग है एक महिला का, उसके अंदर एक एंडोमेट्रियम की लेयर होती है। तो वो लेयर टूटती है, वो क्यों टूटती है आगे मैं आपको बताऊंगी। वो लेयर टूटती है तो वहां से क्या होती है, ब्लीडिंग होती है। वो लेयर टूटती है तो वहां से ब्लड निकलता है और ब्लड के साथ साथ कुछ सेल्यूलर डेब्रिस भी आते हैं, कुछ टिश्यूज और सेल्स भी आते हैं, और उसी को हम कह देते हैं मेंस्ट्रुएशन, उसी को हम कह देते हैं मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग। ठीक है, ये ब्लड जो निकलता है एक महिला में, वो ब्लड हमारे नॉर्मल ब्लड से थोड़ा सा अलग होता है। ठीक है, अगर हम नॉर्मली हमारी चोट लग जाए और जो खून बहता है उस खून से ये खून थोड़ा सा डिफरेंस होता है। क्यों होता है? क्योंकि वहां पर जो लेयर्स टूट रही है उसके साथ साथ कुछ सेल्यूलर डेब्रिस भी होते हैं, उसके कारण से ये खून जो है वो थोड़ा सा अलग होता है। और आगे बढ़ते हैं कि cyclic changes occurring from one menstruation to the next comprises a menstrual cycle. यानी कि जो पहली menstrual cycle आपकी आई है उसके बाद जो अगली menstrual cycle एक महिला के अंदर आएगी तो उसमें कई साइक्लिक चेंजेस होते हैं। इन 28 दिनों के अंदर कई सारे साइक्लिक चेंजेस होते हैं उसके बॉडी के अंदर। उसके हार्मोन ऊपर नीचे होते हैं, उसके गर्भाशय में कुछ चेंजेस होते हैं, उसके अंडाशय में कुछ चेंजेस होते हैं। तो वो सारी चीजें मैं आपको समझाना चाहती हूँ कि आखिर में इन 28 दिनों में क्या होता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं कि ड्यूरेशन ऑफ menstrual cycle. मैंने बोला कि 28 दिन की साइकिल होती है, 28 दिन की होती है बराबर, लेकिन ये साइकिल जो है वो थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हर महिला में, हर लड़की में हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि हर महिला का वातावरण अलग है, ठीक है, उसका खाना पीना अलग है, उसके हार्मोनल्स का बैलेंस अलग अलग है, इसी वजह से थोड़ा बहुत ऊपर नीचे इसमें हो सकता है। ठीक है, जैसे कि अगर बात करें कि 1 जुलाई को उसका टाइम आया, ठीक है, 1 जुलाई को उसका पीरियड आया, कितना, 1 जुलाई को उसका पीरियड आया, तो अगला आपका आएगा 1 अगस्त। इसमें आपका 28 से 29 दिन का वेरिएशन होता है। लेकिन मैं ये बात कर रही हूं एक नॉर्मल लड़की की जिसमें ये सारी phases बिल्कुल नॉर्मल है।
लेकिन मैं ये भी कह रही हूँ कि थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकता है क्योंकि वातावरण का, टेम्परेचर का, इन सभी का इफेक्ट होता है। तो it may be very between 20 and 40 days इनका वेरिएशन जो है वो हमें देखने को मिल सकता है। ठीक है, अब ये स्टार्ट कब होती है, कब जो है वो menstrual cycle start होती है? तो menstrual cycle start होती है जिसे हम कहते हैं रजोदर्शन से रजोनिवृत्ति, मतलब कि जब स्टार्ट होती है तब से जब menstrual cycle बंद होती है तब तक के स्टेज को हम कहते हैं। ठीक है, देखो menstrual cycle start होती है आफ्टर प्यूबर्टी। जब एक महिला में, एक महिला नहीं, जब एक लड़की में प्यूबर्टी आती है 11 से 12 साल, आजकल जल्दी आने लग गया है, तो 11 से 12 साल की ईयर इसीलिए हम कह रहे हैं। तो 11 से 12 साल की बात में उसके बॉडी में कुछ चेंजेस होते हैं। प्यूबर्टी जब आती है तो एक तो menstrual cycle start होती है, ब्रेस्ट इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाते हैं, उसके जो जेनाइटल एरिया है वहां पर हेयर आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये कुछ चेंजेस जो होते हैं वो एक लड़की के अंदर आते हैं आफ्टर प्यूबर्टी, और वहीं पर आपकी menstrual cycle भी स्टार्ट होती है, जिसे हम कहते हैं मिनार्के। क्या कहते हैं? मिनार्के कहते हैं जब एक लड़की में menstrual cycle start होता है। और menstrual cycle चलती है आपकी 12 से 50 साल तक, जिसे हम कहते हैं मेंस्ट्रुएशन फेज। 12 से 50 साल तक चलती है और 50 साल के बाद ये बंद हो जाती है, लगभग 50 से 55 साल के बाद ये बंद हो जाती है, जिसे हम कहते हैं मेनोपॉज। क्या कहते हैं? मेनोपॉज। पॉज का मतलब होता है रुक जाना। तो यहाँ पर menstrual cycle रुक जाती है और हिंदी में मेनार्के को कहते हैं रजोदर्शन और मेनोपॉज को कहते हैं रजोनिवृत्ति, यानी कि उसको रजोधर्म से निवृत्ति मिल गई है, अब उसका periods नहीं आएगा। ठीक है, अब देखो बहुत सारी लड़कियों को पेन होता है, पेट में बहुत ज्यादा दर्द होता है। इन पांच दिनों पांच दिनों तक उसकी नॉर्मली मेंस्ट्रुअली ब्लीडिंग होती है, किसी किसी में दो दिन भी होती है, किसी किसी में तीन दिन भी होती है और किसी किसी में पांच दिन तक भी चलती है। तो उस दौरान उसको कई दर्द से सामना करना पड़ता है, किसी का पेट दर्द होता है, किसी का कमर दर्द होता है, किसी का सर दर्द होता है, उसका मूड खराब रहता है, कुछ काम करने की इच्छा नहीं होती है, ऐसा मन होता है कि बस लेटे रहें। ठीक है, तो अगर किसी किसी को ज्यादा पेन होता है तो यहाँ पर वो सिकाई भी कर सकती है, चाय बनाकर पी सकती है, अदरक वाली अच्छी चाय बनाकर पी ले ताकि उससे पेन को थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा, या फिर योगा भी कर सकती है। ठीक है, योगा से भी थोड़ा रिलीफ मिलता है, तो कुछ मैं यहाँ पर योगा बता रही हूँ, तो इस टाइप का कुछ योगा जो है वो कर सकती है ताकि उसको पेन से थोड़ा रिलीफ मिले। ठीक है, तो वो हर ये जो स्टेज है ना वो हर लड़की में आती है। जब प्यूबर्टी के बाद ये लड़की में, जब प्यूबर्टी के बाद किसी लड़की में ये स्टार्ट होती है, किसी लड़की को नहीं कहेंगे, हर लड़की में जब ये स्टार्ट होती है तो देखो वो थोड़ी सी डर सी जाती है, इसीलिए हम सभी को इसके बारे में पता होगा तो हम उसको समझा पाएंगे कि भैया ये एक नॉर्मल क्रिया है जो कि हर लड़की में होती है, इसमें डरने की, घबराने की, शर्माने की कोई बात नहीं है, ये होना जरूरी है हमारे लिए। अगर नहीं हुआ तो क्या होगा वो आगे बताऊंगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मैंने बताया कि अगर किसी को पेन हो रहा हो तो इस तरीके का योगा कर लीजिए, सिकाई कर लीजिए, चाय पी लीजिए, उससे थोड़ा रिलीफ मिलेगा। आपका जो मन है वो कीजिए, जो खाने की इच्छा है वो खाइए, बस मसाले वगैरह थोड़े से ये कम खाना है हमको, ठीक है, इस समय में। और उसके बाद आती है सबसे जरूरी बात कि सैनिटरी पैड्स, ठीक है। इसके बारे में हम बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि सैनिटरी पैड्स के बारे में इसलिए बात कर रहे हैं कि आज भी गांव में कई ऐसे लोग हैं, कई ऐसे लोग नहीं, कई ऐसी महिलाएं हैं जो कि आज भी कपड़े का यूज करती है, ठीक है, जो कि उनके द्वारा बनाए हुए कपड़ा होता है उसका यूज करती है, उसको वॉश करके रीयूज करती है। तो ऐसा करने से कई महिलाओं में हमें यूटेरस कैंसर देखने को मिले हैं। इसीलिए क्योंकि देखो पेड जो है वो बहुत सारी महिलाएं अफोर्ड भी नहीं कर सकती, नहीं ला सकती, क्योंकि पेड इतने महंगे हैं, तो या तो उसके कारण नहीं ला सकती, तो गांव में कई महिलाएं इसका इस्तेमाल करती है। तो बस उनसे मेरा इतना सा निवेदन है कि आप आपका थोड़ा सा दूसरा खर्चा कम कर लीजिए, लेकिन पेड का इस्तेमाल कीजिए, ठीक है, पेड का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि हमारे लिए हमारे शरीर को बचाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो पेड लाने में बिल्कुल शर्म नहीं करनी है। बहुत सारी लड़कियों को, औरतों को शर्म आती है पेड लेने जाते हैं, तो ये हमारे नॉर्मल शरीर की क्रिया है जिसके लिए हमें जरूरत है, उसके लिए हम ये चीज ला रहे हैं, इसमें किस बात की शर्म है, ठीक है। कोई अछूत जैसे करते हैं कि अगर किसी किसी लड़की को periods आ गया रास्ते चलते, उसके कपड़े खराब हो गए तो हंसी उड़ाते हैं लोग उसकी। क्यों हंसी उड़ाते हो भैया? अगर उसको periods आ गया तो आप उसको बता दीजिए ना, इसमें कौन सी बड़ी बात है, हर महिला को आती है, ठीक है। आगे की ओर बढ़ते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बात थी सैनिटरी पैड्स की, जो कि हर लड़की को यूज करना चाहिए, जिससे कि हमारे ही शरीर का बचाव हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब इसके बारे में समझते हैं कि आखिर में इसके अंदर होता क्या है, ठीक है। देखिए यहाँ पर आ, मैंने बोला कि एक महिला के अंदर जो जब menstrual cycle चलती है तो इन 28 दिनों के अंदर कई सारे चेंजेस होते हैं। तो कहाँ कहाँ पर चेंजेस होते हैं? तो चेंजेस ड्यूरिंग menstrual cycle, मासिक धर्म चक्र के दौरान परिवर्तन जो होते हैं वो आपके गर्भाशय में भी होते हैं, आपकी ओवरी के अंदर यानी कि अंडाशय के अंदर भी होते हैं। पिट्यूटरी हार्मोन, पिट्यूटरी हार्मोन जैसे कि एलएच और एफएसएच, एलएच और एफएसएच का लेवल जो है वो भी कम ज्यादा होता है। और ओवेरियन हार्मोन, ओवेरियन हार्मोन जो होते हैं जो कि आपके अंडाशय के द्वारा निकलते हैं, जिनका नाम है प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन, इनका लेवल भी कम और ज्यादा होता है। तो इन सारी चीजों में आपका वेरिएशन आता है। जैसे कि अगर हम बात करें तो यूटेरस की, तो गर्भाशय, ये है एक महिला का गर्भाशय, ये वाला जो भाग है पूरा, ये है एक गर्भाशय जिसमें एक बच्चे का डेवलपमेंट होता है, एक बच्चा नौ महीने तक रहता है।
तो इसके अंदर क्या चेंजेस होते हैं कि जब आपके पांच दिन की साइकिल निकल गई, जीरो से पांच दिन तक ब्लीडिंग चलती है, उस ब्लीडिंग के बाद, ब्लीडिंग के बाद में क्या होता है कि आपका जो गर्भाशय है, एक महिला का गर्भाशय फिर से तैयार होता है। क्यों तैयार होता है? कि वो समझता है कि अगले महीने तो प्रेगनेंसी होगी, अगले महीने तो जब मैं अंडा, अंडा जो है वो यहाँ से ओवरी से निकल कर आएगा और अगर स्पर्म आ गया तो वहां पर फर्टिलाइजेशन होगा, जाइगोट बनेगा और एक बच्चे का डेवलपमेंट इसके अंदर होगा। तो वो यूटेरस अपने आप को ऐसा प्रिपेयर करता है ताकि वो एक बच्चे को अपने अंदर रख सके। तो पांच दिन जैसे ही निकलते हैं फिर से वो क्या करना शुरू कर देता है, प्रोलिफरेशन, प्रोलिफरेशन कर देता, करना शुरू कर देता है। और एंडोमेट्रियम का क्या करता है, एंडोमेट्रियम का प्रोलिफरेशन यानी कि उसको तैयार करना शुरू कर देता है। और इन पांच दिनों में क्या होती है, आपकी यही एंडोमेट्रियम जो है वो टूट के नीचे गिरती है। पांच दिनों के अंदर एंडोमेट्रियम टूटकर नीचे गिरती है और पांच दिन के बाद फिर से इसका बनना जो है वो चालू हो जाता है। और इसी बीच जब आपका इधर यूटेरस प्रिपेयर्ड हो रहा होता है और इसी बीच आपका जो ओवरी है वो फॉलिकल्स का डेवलपमेंट कर रहा होता है। ये आपकी क्या है, ओवरी है, ये एक महिला की ओवरी है और इसके अंदर क्या बनता है, एग या फिर ओवा जिसे हम अंडा कहते हैं। तो अंडा बनता है। तो ये फॉलिकल्स है, इस फॉलिकल के अंदर जो ये अंडा है वो मैच्योर होता है। इसी बीच इन्हीं अट्ठाईस दिन के अंदर अंदर उसकी ये ओवरी जो है वो अंडा को बनाती है और रिलीज करती है। जैसे ही ये अंडा इस तरीके से यहां से रिलीज करेगी, वो अंडा जो है आपका जाएगा एक फैलोपियन ट्यूब में। ये है एक महिला के फैलोपियन ट्यूब और यहां पर वो एग रखा हुआ है। ये एग रहता है लगभग एक से दो दिन तक। और इसी बीच अगर यहां से स्पर्म आ गया, अगर यहां से स्पर्म आ गया तो क्या होगा, इन दोनों का मिलन होगा और इन दोनों का जब मिलन होगा तो फर्टिलाइजेशन होगा, जाइगोट होगा और यहां पर एक बच्चे का डेवलपमेंट होगा। इसीलिए ये सारी प्रोसेस होती है। अगर यहां पर देखिए, अगर यहां पर क्या हुआ, स्पर्म नहीं आया तो ये जो आपका ओवा बना था इस ओवम को बाहर निकलना पड़ेगा, बाहर निकालना पड़ेगा। और जब ये ओवा बाहर निकलता है तो आपके ये जो एंडोमेट्रियम है, ये वाली लेयर है, इसे हम कहते हैं एंडोमेट्रियम। ये एंडोमेट्रियम लेयर कॉन्ट्रैक्ट होती है, कॉन्ट्रैक्ट होती है और टूटती है। जब ये कॉन्ट्रैक्ट होती है तो वो क्या करती है, यहाँ से टूटने लगती है और जब ये टूटती है तो यहाँ से ब्लड बाहर निकलता है और यहाँ से कुछ सेल्यूलर डेब्रिस जो है वो बाहर निकलते हैं और ये कॉन्ट्रैक्ट होती है। इसी के कारण महिलाओं को पेट में दर्द होता है, किसी किसी के तो यूटेरस में सूजन भी आ जाती है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं।
हमने देखा कि ओवरी ने एग बनाया, ये सारी प्रोसेस हो गई, इसी बीच आपके एंडोमेट्रियम ने अपने आप को तैयार किया। अगर यहाँ पर स्पर्म नहीं आया तो वो एंडोमेट्रियम टूटेगी, इस एग को बाहर निकालेगी। अब इन सब में मेन रोल आता है यहाँ पर आपके हार्मोन्स का। ये जो एफएसएच है, इस एफएसएच का काम होता है कि आपके ओवरी के अंदर ये जो एग बन रहा है, ये जो फॉलिकल्स बन रहे हैं, इनको बनाने का काम होता है। और एलएच का काम जो होता है वो भी इसी के लिए होता है कि फॉलिकल्स बनने के बाद में जब ये अंडाणु बाहर निकल जाता है, जब ये अंडा बाहर निकल जाता है तो इसके अंदर जो बचा हुआ भाग रहता है फॉलिकल्स का, वो एक येलो बॉडी में कन्वर्ट हो जाता है और वो प्रोजेस्ट्रोन को बढ़ाता है। क्या करता है? प्रोजेस्ट्रोन, ये है आपका प्रोजेस्ट्रोन, इस प्रोजेस्ट्रोन को बढ़ाता है ताकि अंदर प्रेगनेंसी हो सके, ठीक है। और एस्ट्रोजन का काम क्या है? तो एस्ट्रोजन का काम है कि आपके ये जो एंडोमेट्रियम प्रिपेयर्ड हो रही है, ये वाली जो एंडोमेट्रियम तैयार होती है, ये एंडोमेट्रियम तैयार करने के लिए आपका आता है एस्ट्रोजन हार्मोन्स। तो यहाँ पर ऐसे ये चारों हार्मोन है जो कि इनका लेवल ऊपर नीचे होता है, कम होता है और ज्यादा होता है, ये सारी प्रोसेस करवाने के लिए। अब ये सारी चीजें होती है आपके इसके अंदर, लेकिन हम एक बार और आपको समझाते हैं कि आखिर में इसके अंदर क्या-क्या phases होती है, 28 दिनों के अंदर कितनी फेज होती, कितने चरण होते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं कि प्रजनन चक्र चरण यानी कि ओवरी, अंडाशय और यूटेराइन चेंजेस के बेस पर एक महिला के अंदर कितने चरण होते हैं इन 28 दिनों के अंदर। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो पहला फेज जो है वो पहला फेज है मेंस्ट्रुअल फेज, जो कि 0 से 5 दिन का होता है। कितने? 0 से 5 दिन का होता है, जिसमें एक महिला को क्या होती है? ब्लीडिंग होती है। ब्लीडिंग होती है यानी कि ब्लड निकलता है। फिर आती है आपकी दूसरी फॉलिक्यूलर फेज। फॉलिक्यूलर फेज मतलब कि फिर से वो फॉलिकल्स डेवलप होना शुरू हो जाता है। 5 दिन तक ब्लीडिंग हो गई, ब्लीडिंग हो गई मतलब कि बच्चा कंसीव नहीं हुआ। अब बच्चा कंसीव नहीं हुआ तो गर्भाशय फिर से तैयार होना चालू होगा, आपकी ओवरी फिर से अपनी प्रोसेस करना चालू कर देगी। तो यहाँ पर एक क्या बनेगा आपका? फॉलिकल्स बनेगा। फॉलिकल्स के अंदर क्या है? फॉलिकल्स के अंदर है आपका एग यानी कि अंडा है, इसका मैचुरेशन चालू होगा। तो ये कितने दिनों में होगा? 5 दिन के बाद 14 दिन तक यह प्रोसेस होती है। कितने? 5 दिन से 14 दिन तक ये प्रोसेस होती है। 14 दिन के बाद में ये एग बाहर निकल जाता है, जिसे हम कहते हैं ओव्यूलेशन फेज। क्या कहते हैं? ओव्यूलेशन फेज। ये आपकी लगभग 1 से 2 दिन की यानी कि 14 या पंद्रह, चौदह पंद्रह को मान लेते हैं हम, चौदह पंद्रह को आपका ओव्यूलेशन जो है वो हो जाता है, ये एग आपका बाहर निकल जाता है। जैसे ही ये बाहर निकलता है, आपके जो गर्भाशय से एक ट्यूब निकली हुई होती है जिसे हम यूटेराइन ट्यूब या फैलोपियन ट्यूब कहते हैं, वो इसको कैच करके अंदर ले जाती है ताकि स्पर्म से इसका मिलन करवा सके। अगर नहीं मिला स्पर्म तो ये बाहर निकलेगा, और जब ये बाहर निकलेगा तो आपकी फिर से यही वाली फेज जो है वो चालू हो जाती है। और ये जो बचा हुआ भाग है, ये वाला जो एक निकलने के बाद जो बचा हुआ भाग है, इसको हम कहते हैं ल्यूटियल फेज। और ये जो ल्यूटियल फेज का जो है वो डेवलपमेंट होता है और प्रोजेस्टेरोन रिलीज करवाती है, वो पंद्रह से अट्ठाईस दिन की साइकिल होती है, यानी कि पंद्रह के बाद में जो अट्ठाईस दिन तक आपका ये ल्यूटियल फेज चलती है। अब एक ग्राफ आपको बताती हूं ताकि हर एक पॉइंट आपका क्लियर हो जाए, कोई भी डाउट आज की क्लास का जो है वो मेंस्ट्रुअल साइकिल का नहीं बचेगा। एक इस ग्राफ से मैं बताती हूं आपको कि होता क्या है। देखिए, मैंने बोला कि जीरो से पांच दिन तक मेंस्ट्रुअल फेज चलती है जिसमें ब्लीडिंग होती है। ब्लीडिंग हो रही है, यहां पर देख रही है, ये एंडोमेट्रियम की लेयर टूट रही है, ये यहां से टूट रही है, और जब ये टूट रही है तो ब्लड निकल रहा है पांच दिन तक, ठीक है। अब ऊपर चलते हैं कि आपकी ओवरी के अंदर क्या हो रहा है। ओवरी के अंदर क्या हो रहा है, ये तो बात हो गई गर्भाशय यानी कि यूटेरस की, कि यूटेरस टूट रही है। ओवरी के अंदर क्या हो रहा है, जब ब्लीडिंग हो रही है तो मतलब कि आपकी ओवरी फिर से फॉलिकल्स बनाना चालू करेगी, फिर से अपनी प्रोसेस करना चालू करेगी, तो यहाँ पर फॉलिकल्स का डेवलपमेंट हो रहा है। और अगर ऊपर चले तो यहाँ पे है आपके ओवेरियन हार्मोन, एक है आपका एस्ट्रोजन और एक है यहाँ पर प्रोजेस्ट्रॉन, एक है प्रोजेस्ट्रॉन। इनका लेवल भी क्या हो रहा है, धीरे धीरे बढ़ना चालू हो रहा है, क्योंकि आपकी एस्ट्रोजन जो है वो एंडोमेट्रियम को प्रिपेयर करेगा और प्रोजेस्ट्रॉन प्रेगनेंसी करवाने का काम करेगा। अगर और ऊपर चले तो यहां पर आएगा आपका एलएच ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और नीचे आएगा आपका एफएसएच फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये एफएसएच जो है, एफएसएच क्या कर रहा है, फॉलिकल्स का डेवलपमेंट करवा रहा है, और ल्यूटिनाइजिंग आगे कॉर्पस ल्यूटियम को डेवलपमेंट करवाने का काम करेगा। तो ये पांच दिन की फेस हो गई, उसके बाद अगली फेस शुरू हो जाती है। पांच दिन के बाद जो चौदह दिन तक, पांच से चौदह दिन तक क्या हो रहा है, आपकी एंडोमेट्रियम प्रिपेयर्ड हो रही है, और ये प्रिपेयर हो रही है तो ग्राफियन फॉलिकल्स बिल्कुल कंप्लीट मैच्योर हो जाता है। जब ये मैच्योर होता है तो एस्ट्रोजन का लेवल यहां पर काफी बढ़ा हुआ देखने को मिलता है, क्योंकि वो एंडोमेट्रियम को प्रिपेयर कर रहा है। फॉलिकल्स, फॉलिकल्स के लिए एलएच का लेवल और एफएसएच का, एफएसएच का लेवल काफी इंक्रीज्ड है क्योंकि वो फॉलिकल्स का डेवलपमेंट करवा रहा है। और आगे यहाँ पर बढ़े तो चौदह से पंद्रह दिन जिसे हम ओव्यूलेशन फेज कहते हैं, जिसमें आपका ये अंडा बाहर निकल गया है और ये आपका बचा हुआ बाकी का भाग है जिसमें आपके सभी हार्मोन का लेवल जो है वो बढ़े हुए हैं, ठीक है।
अब और आगे बढ़े तो ये 15 दिन के बाद में जो 28 दिन तक ये जो साइकिल होती है उसी में सारा खेल होता है, सारा खेल यहीं पर हो जाता है कि प्रेगनेंसी करवानी है या नहीं करवानी है। देखिए यहाँ पर कि मैंने बोला कि एफएसएच का लेवल इंक्रीज है, एलएच का लेवल इंक्रीज है, प्रोजेस्ट्रोन सॉरी एस्ट्रोजन इंक्रीज है, सब कुछ यहाँ पर तैयार है और यहाँ पर जो बचा हुआ भाग है इससे आपका कॉर्पस ल्यूटियम बन गया है, ठीक है, सब कुछ प्रिपेयर्ड है। अब जैसे ही कॉर्पस ल्यूटियम को प्रोजेस्ट्रोन ने देखा कि कॉर्पस ल्यूटियम आ गया, अब मुझे बढ़ना है, तो जैसे ही कॉर्पस ल्यूटियम बना प्रोजेस्ट्रोन का लेवल फट से इंक्रीज हो जाता है, ये प्रोजेस्ट्रोन का लेवल बढ़ गया। अब देखो ऑल सेट है, सब कुछ यहाँ पर सेट है, आपका कॉर्पस ल्यूटियम बनकर तैयार है, ओव्यूलेशन हो गया है, एग बनकर रिलीज है, प्रेगनेंसी के लिए प्रोजेस्ट्रोन आ गया है, फर्टिलाइजेशन के लिए एग आ गया है। अब देरी है केवल स्पर्म की। अगर इस बीच यहाँ पर स्पर्म आ गया तो प्रेगनेंसी हो जाएगी, अगर नहीं आया तो फिर से अगली फेज चालू हो जाएगी। तो अगर प्रेगनेंसी हो गई तो ये फेज यहाँ पर रुक जाएगी, सारा ऐसा का ऐसा रह जाएगा, और अगर नहीं आई तो क्या होगा, फिर से अगली फेज शुरू हो जाएगी, कॉर्पस ल्यूटियम से कॉर्पस एल्बिकेंस बन जाएगा, एलएच और एफएसएच का लेवल नीचे हो जाएगा, एस्ट्रोजन का लेवल कम हो जाएगा, प्रोजेस्टेरोन का लेवल कम हो जाएगा, सभी का लेवल कम हो जाएगा, और फिर से आपकी अगली फेज जो है वो मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग की फेज जो है वो चालू हो जाएगी। बस यही एक महिला के अंदर जो है वो इन 28 दिनों में होता है और इसी के बारे में हमें समझना है। I hope आज की क्लास जो है आपको समझ में आई होगी और अगली क्लास में मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। Thank you.